Hello everyone, welcome to GKY गुर्जीत मैं YouTube channel and today I am going to discuss about name change in 2021 और आज की वीडियो इस second part रहेगी भारत के स्थानों के बदले हुए नाम कोशिश कीजिएगा कि वीडियो को end तक देखें क्योंकि काफी important points रहेंगे आपके आपका विए exam के लिए So first question is चिन्नाई railway station का नाम बदल कर क्या रखा गया है Option A है पुरच्ची तलेवर डॉक्टर एमजी रामचंदरन सेंटरल Option B है चिन्नाई शहर Option C है मदरा सेंटरल Option D है इडू की जंक्षन So answer is A पुरच्ची तलेवर डॉक्टर एमजी रामचंदर सेंटरल Next question is चतर्पती शिवाजी रेलन एर्पॉर्ट का नाम बदल कर क्या रखा गया है Option A है चतर्पती शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एर्पॉर्ट Option B है साथीसदवन एर्पॉर्ट Option C है कलाम एर्पॉर्ट Option D है इनमेसे कोई नही nur So answer is A स्टेडियम का नाम बदल कर क्या रखा गया है काफ़ इंपोर्टन कोश्चन रहेगा ओप्शन ए है अटल बिहारी वाजपई अंतर आस्ट्रेश स्टेडियम ओप्शन सी है भगत सिंग क्रिकेट स्टेडियम ओप्शन डी है इन में से कोई नहीं सो आंसर इस ए अटल बिहारी वाजपई इंटरनेशनल स्टेडियम ओप्शन ऋप्शन जार सूगडा हवाई अड़ा का नाम बदल कर क्या रखा गया है option A है वीर सुरेंदर साई हवाई अड़ा, option B है भाबा हवाई अड़ा, option C है नहरू हवाई अड़ा, option D है इनमें से कोई नहीं so answer is A, वीर सुरेंदर साई हवाई अड़ा, next question is option A है रामपत, option B है मोधीपत, option C है सूपर, एक्सप्रेसवे, option D है अटलपत, so answer is D, अटलपत, next question is option A है महराजपूर, option B है महेश्वरी, option C है महेश्णगर, option D है महेश्पूर, so answer is C, महेश्पूर, महेश्णगर, next question is option A है किस शहर के सीटी चोंग का नाम बदलकर भारत माता चोंग कर दिया है, ये भी काफी important question रहेगा, option A है पठानकोट, option B, जम्मू, option C है देहरादून, option D है चंडीगर, so answer is B, जम्मू के सीटी चोंग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, भारत माता चोंग, next question is option A है गांधी सेटू, option B है राजिंदर परसाद पूल, option C है कलाम पूल, option D है अटल सेटू, so answer is D, अटल सेटू, next question is option A है अरुन जेटली संस्थान, option B है रामदेव सेवा संस्थान, option C है सुस्मा सवराज, विदेश सेवा संस्थान, option D है इनमें से कोई नहीं, so answer is C, सुस्मा सवराज, विदेश, सेवा संस्थान, next question है option A है, विदेश, संचार, निगम, लिम्टेड का नाम बदल कर क्या हो गया है, option A है, रिलाइंस, जियो, option B, टाटा, कम्यूकेशन, लिम्टेड, option C है, वोड़ा, फोन, आइडिया, option D है, अटल, so answer is, B, टाटा, टाटा, कम्यूकेशन, लिम्टेड, next question है, Indian Broadcasting Foundation का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है, option A है, All India Broadcasting, option B है, Broadcasting Development Foundation, option C है, Indian Broadcasting Organization, option D है, Indian Broadcasting and Digital Foundation, so answer is, D, Indian Broadcasting and Digital Foundation, next question है, IPL team, Kings 11, पंजाब का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है, option A है, Punjab Kings, option B है, Punjab 11, option C है, IPL Kings, option D है, इन में से, कोई नहीं, so answer is, A, Punjab Kings, next question है, International Association of Athletics Federation का नाम क्या हो गया है, option A है, World Athletics, option B है, World Athletics Federation, option C है, New World Athletics Group, option D है, World Athletics Hub, so answer is, A, World Athletics, next question is, Apollo Munich Health Insurance का नाम क्या हो गया है, option A है, HDFC, Agro Health, option B है, Reliance Health, option C है, ICICI Health, option D है, इन में से, कोई नहीं, so answer is, A, HDFC, Agro Health, next question है, Tennis Fed Cup का नाम बदल कर क्या रखा गया है, option A है, Fedder Cup, option B है, Billie Jean, Kings Cup, option C है, Sania Mirja Cup, option D है, Davis Cup, so answer is, B, Billie Jean, King Cup, next question है, हबीब गंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है, option A है, नहरू जंक्षन, option B है, अटल जंक्षन, option C है, इंद्रा गांधी जंक्षन, option D है, जहांसी, रेलवे, so answer is, अटल जंक्षन, answer is, B, next question है, महाराश्टर के औरंगाबाद का नाम बदल कर क्या किया जाएगा, option A है, अटल बाद, option B है, संभाजी नगर, option C है, नहरू नगर, option D है, अटल जंक्षन, so answer is, B, संभाजी नगर, next question है, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, भियान का नाम बदल कर क्या रखा गया है, option A है, बेटी सबसे आगे, option B है, बदल, option C है, बदलाव, option D है, इनमें से कोई नही, so answer is, C, बदलाव, और बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, अभियान कहां से शुरू किया था, हरियाना के पानिपत से स्टार्ट किया था, और हरियाना से ही क्यों स्टार्ट किया था, क्योंकि हरियाना जो है, लिंगान पात में, देश का 29 राज्या था, जब बेटी बचाओ, बेटी भियान शुरू किया था, और किसके दवारा शुरू किया गया था, परदान मंतरी नरेंदर 12 जनवरी 2015 को next question is किस metro का नाम राजा भोज के नाम पर रखने की घोषना की है option A है मुंबई Metro option B है लखनव Metro option C है भोपाल Metro option D है दिल्ली Metro so answer is C भोपाल Metro next question is दिल्ली के बाबर रोड का नाम बदल कर क्या हो गया है option A है पांच अगस्त मारग, option B है, पांच अक्तूबर मारग, option C है, अटल रोड मारग, option D है, इन में से कोई नहीं So answer is A, पांच अगस्त मारग, next question is So answer is C, सुष्मा सवराज, और सुष्मा सवराज का समन्द कहां से, हरियाना के अमबाला से था, next question is Option A है, अटल बिहारी वाजपे, railway station, option C है, स्तीश धवन, railway station, option D है, इन में से, कोई नहीं So answer is A, अटल बिहारी वाजपे, railway station, next question is औरंगाबाद का नाम बदल कर क्या रखा जाएगा, option A है, नाथनगरी, option B, अटलपूर, option C है, संभाजी नगर, option D है, मोधिपूर So answer is C, संभाजी नगर, next question is राष्टिय राजमारक NH703A का नाम बदल कर किसके नाम पर रखा गया है, option A है, अरुन जेटली, option B, गुरु अर्जुन देव जी, option C है, गुरु नानक देव जी, option D है, अटल बिहारी, वाजपे So answer is C, गुरु नानक देव जी के नाम पर रखा जाएगा, और गुरु नानक देव जी, सिख धर्म के संस्थापक और जिखों के पहले गुरु, next question is So answer is C, नाना संकर सेट, option D, इनमें से कोई नहीं, so answer is C, नाना संकर सेट, next question is, आयोध्य बस्टोप का नया नाम क्या हो गया है, option A है, रामपूर, option B, आयोध्यागड, option C है, आयोध्याधाम, option D है, क्रिशन नगरी, so answer is C, आयोध्याधाम, next question is, इलाहबा जंक्षन का नया नाम क्या हो गया है, option A, प्रियाग राज जंक्षन, option B है, प्रियागपूर, option C, प्रियागड, option D है, इनमें से कोई नहीं, so answer is A, प्रियाग राज जंक्षन, next question is, option A, प्रियाग घाट, रेलवे स्टेशन का नाम क्या हो गया है, option A, प्रियागड, option B, प्रियाग राज केंट, option C है, प्रियाग राज संगम, option D है, इनमें से, कोई नहीं, so answer is C, प्रियाग राज संगम, next question is, option B, मुंबई, नागपूर, सूपर, कम्म्यूकेशन, एक्स्प्रेस, वे का नाम किसके नाम पर रखा गया है, option A, बाला साहिब ठाकरे, option B, सिर्दार वल्लभाई पुटेल, option C, नरेंदर मोदी, option D, राम नगर, so answer is A, बाला साहिब ठाकरे, next question is, option A, बाला साहिब ठाकरे, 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 ब Option D है अटल नगर So answer is D अटल नगर और 36 गड़ की राजधानी राइपूर का नाम अब नया क्या हो गया है Next question दिल्ली के औरंग जेब रोड का नाम बदल कर क्या रखा गया है Option E है नहरू रोड Option B है मोधी रोड Option C कलाम रोड Option D इन में से कोई नहीं So answer is C कलाम रोड Next question हजरत गण चुराहा जो लखनों में है इसका नाम बदल कर क्या रखा गया है Option E है मोधी चौंक Option B है के सीवन चौंक Option C है अटल चौंक Option D है कलाम चौंक So answer is C कलाम चौंक Next question फैजाबाद बस टोप का नाम क्या हो गया है Option E है सुस्मा सवराज बस टोप Option B अयोध्या बस टोप Option C है आरुन जेटली बस टोप Option D है इनमें से कोई नहीं So answer is B अयोध्या बस टोप Next question इलाहबाद का नाम बदल कर क्या रखा गया है Option E है परियागपूर Option B परियागड Option C है परियागराज Option D इनमें से कोई नहीं So answer is C परियागराज और परियागराज इसका नाम क्यों रखा गया है क्योंकि गुप्त काल में इसका इलाहबाद का नाम क्या था परियागराज था और गुप्त मंश्की राजधानी भी क्या था परियाग Next question उद्योगिक नीतियम समवर्दन विभाग का नाम बदल कर क्या हो गया है उद्योगिक नीतियम समवर्दन विभाग का नाम बदल कर Option A है DPIIT Option B है DPI Option C है DPEW Option D है DDPI So answer is A DPIIT Full form है The Department for Promotion and Industry and Internal Trade Next question is कांडला बंदरगा का नाम बदल कर क्या रखा गया है Option A है अटल बंदरगा Option B नहरू बंदरगा Option C है दीन द्याल बंदरगा Option D है राजिंदर बंदरगा So answer is C दीन द्याल बंदरगा कोशिस कीजिएगा कि वीडियो को एंड तक देखे और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेर कीजिए चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिए Next question is बस्ती शहर का नया नाम क्या हो गया है Option A है राम नगर Option B अयोध्या नगर Option C है वसिष्ट नगर Option D इनमे से कोई नहीं So answer is C वसिष्ट नगर और वसिष्ट नगर कहां पर पढ़ता है UP में पढ़ता है Next question is सुल्तानपूर शहर का नाम क्या हो गया है सबसे पहले तो जान ले सुल्तानपूर कहां पर पढ़ता है ये भी UP में ही पढ़ता है Option A है कुष्ट भवनपूर Option B है रामनगर Option C है अयोध्यागर Option D है इनमे से कोई नहीं So answer is A कुष्ट भवनपूर Next question is Congress ने गुरू गोवलकर योजना का नाम बदल कर किसके नाम पर रखा है Option A है महात्मा गांधी Option B अरुन जेटली Option C है राहूल गांधी Option D है सुष्मा सवराज So answer is A महात्मा गांधी Next question is नोगड शहर का नया नाम क्या हो गया है Option A कृष्ट नगर Option B रामपूर Option C है सिधार्थ नगर Option D इनमे से कोई नहीं So answer is C सिधार्थ नगर और सिधार्थ किसके बच्चपन का नाम था महात्मा बुद के बच्चपन करगान और सिधार्थ नगर कहां पर पढ़ता है UP में Next question is मध्यपरदेश व्यवसाइक प्रिक्षा मंडल जी से व्यापम के नाम से जाना जाता था का नया नाम क्या हो गया है Option A है प्रिक्षा मंडल आयोग Option B है राज्य करमचारी चैन आयोग Option C है करमचारी चैन आयोग Option D है इनमें से कोई नहीं So answer is B राज्य करमचारी चैन आयोग Next question is IDSA Institute for Defense Studies and Analysis का नया नाम क्या हो गया है Option A है अरुन जीटली Option B नरेंदर मोदी Option C है सुसमा सवराज Option D है मनोहर परिकर So answer is D मनोहर परिकर Next question is NIFM यहनिके National Institute of Finance Management का नया नाम किसके नाम पर रखा गया है Option A है मनोहर परिकर Option B सुसमा सवराज Option C है आरुन जीटली Option D है इनमें से कोई नहीं So answer is C आरुन जीटली Next question is गाखरा नदी का नया नाम क्या हो गया है Option A है सरीउ नदी Option B है अयोध्या नदी Option C है मोदी नदी Option D है सुसमा सवराज नदी So answer is A सरीउ नदी और सरीउ नदी कहां पर बलिया और छपरा के बीच में बहती है और भारत और नेपाल के बीच में सीमा बनाती है और भारत से उपर यहनी के नेपाल में से किस नाम से जाना जाता है काली नदी के नाम से जाना जाता है नेक्स कोशन इस उत्तर परदेश के मुगल राय रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर क्या रखा गया है Option A है गांधी स्टेशन, Option B है रामनगर जंक्षन, Option C है पंडित दीन द्याल उपाध्याय रेलवे जंक्षन, Option D है किशनगर, So answer is C, पंडित दीन द्याल उपाध्याय रेलवे जंक्षन, Next question is, उत्तर प्रदेश के फैजावाद का नाम बदल कर क्या रखा गया है, Option A है किशनग Option B है आयोध्या, Option C है रामनगर, Option D है इन में से कोई नहीं, So answer is B, अयोध्या, Next question is, एहमदाबाद का नाम बदल कर क्या रखा गया है, Option A है सोहनगर, Option B है रामपूर, Option C है करनावति, Option D हैन में से कोई नहीं, So answer is C, करनावति, और जो एहमदाबाद है उसे क्या बोलते हैं, भारत का मांचेस्टर बोलते हैं next question is IPL टीम दिल्ली डेर डेविस का नाम बदल कर क्या रखा गया है option दिल्ली के खिलाड़ी option B दिल्ली क्रिकेटर option C है दिल्ली capital option D हैं में से कोई नहीं so answer is C दिल्ली capital वीडियो कैसी लगी आप comment box में जुरू लिखेगा और अगर चैनल पे नहीं है तो subscribe कीजिएगा like and share कीजिएगा and press the bell icon जिसे नहीं ने वीडियो की notification आती रहे thank you thanks for watching